Personal loan अगर आप लेना चाहते हो तो आपने देखा होगा कि भाई एयरटेल अब आपको पर्सनल लोन भी ऑफर करता है। तो अब अगर आप उसको लेने के बारे में सोच रहे हैं तो इस वीडियो में मैं आपको उसके बारे में काफ़ी सारी चीज़ें बताने वाला हूँ कि ये अच्छा है कि बेकार है, इसमें फ़ीस और चार्जेस क्या लगते हैं, ओवरऑल आपको ये लोन लेना चाहिए या नहीं, सारी चीज़ें मैं आपको बहुत सिंपल तरीके से बताने वाला हूँ। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब अगर आप ये एयरटेल का पर्सनल लोन लेने के बारे में सोच रहे हो तो हम स्टार्ट करते हैं इसकी डिटेल्स से। सबसे पहले मैं लिमिट से स्टार्ट करता हूं कि भाई अगर आप ये लोन लेना चाहते हो तो कितनी लिमिट तक का लोन आपको मिल पाएगा। देखो मैक्सिमम लिमिट है यहाँ पे नाइन लाख रुपीज़, यानी कि नौ लाख रुपए मैक्सिमम है। उससे कम आपको कितना भी मिल सकता है, पाँच हज़ार, दस हज़ार, बीस हज़ार, पचास हज़ार, एक लाख, कितनी भी लिमिट मिल सकती है। अभी आपको तभी पता चलेगा जब आप अप्लाई करोगे। लिमिट के बाद आते हैं सेकेंड चीज़ पे कि भाई आपको लिमिट तो मिल जाएगी, ठीक है, लेकिन इसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। देखो वैसे तो कुछ स्पेसिफिक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया एयरटेल ने रखा नहीं है, लेकिन एक चीज़ बताई है कि आपका जो सिबिल स्कोर है वो सबसे इंपॉर्टेंट है। वो मिनिमम यहाँ पे 680 यानी कि 680 कम से कम होना चाहिए। अब देखो जो 700 के नीचे सिबिल स्कोर है वो उतना अच्छा नहीं माना जाता, 700 एवरेज तक आता है, 750 के ऊपर यहाँ पे सिबिल स्कोर जो है वो अच्छा माना जाता है। तो मिनिमम यहाँ पे 680 होना चाहिए आपको एलिजिबल होने के लिए। अब बात कर लेते हैं इंटरेस्ट रेट के बारे में कि भाई कितने परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट पे आपको यहाँ से लोन मिलेगा। देखो मैक्सिमम तो यहाँ पे कोई लिमिट लिखी नहीं हुई है, लेकिन मिनिमम ज़रूर है। अभी जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तो मिनिमम आपको 11.5 यानी कि साढ़े ग्यारह परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट पे तो कम से कम लोन मिलेगा। जितनी भी लिमिट आपको मिलेगी साढ़े ग्यारह से ऊपर ही मिलेगी, इससे कम नहीं मिलेगी। और आपको जब पता चलेगा जब आप अपना अप्लाई करोगे, ये पर्सन टू पर्सन अलग-अलग हो सकता है, जिसका सिबिल ज़्यादा अच्छा होगा उसको कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पे और ज़्यादा लिमिट वाला लोन मिल जाएगा। अभी बात कर लेते हैं इसके फीस और चार्जेस के बारे में। इसके अंदर यहाँ पे प्रोसेसिंग फ़ीस लगती है। अगर आप ये वाला लोन लोगे तो इसमें प्रोसेसिंग फ़ीस लगती है टू टू फाइव परसेंट, यानी कि दो से पाँच परसेंट तक के बीच में। अब वो प्रोसेसिंग फ़ीस कितनी होगी, दो परसेंट होगी, तीन परसेंट होगी, चार परसेंट होगी या पाँच परसेंट होगी, वो भी आपको तभी पता चलेगा जब आप अप्लाई करोगे। और इसी के साथ में जो प्रोसेसिंग फ़ीस है उसमें एटीन परसेंट जी एस टी अलग से ऐड होगा। अब इसका मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल देके बता देता हूँ। मान लो आप एयरटेल का लोन लेने वाले हो, आपने सारी चीज़ें डाल दी, आप अप्लाई कर रहे हो, आपको एक लाख रुपए की लिमिट का लोन अप्रूव हुआ है, तो उस पर अगर हम मान लेते हैं पाँच परसेंट प्रोसेसिंग फीस लगी तो पाँच हज़ार तो आपके यहीं पर आप साइड हटा दो। उसके बाद क्या है कि पाँच हज़ार जो आपकी प्रोसेसिंग फीस है उस पर एटीन परसेंट जी एस टी और अलग से निकाल लेना, जो कि होते हैं नौ सौ रुपये, नाइन हंड्रेड रुपीज़। तो पाँच हज़ार नौ सौ रुपये तो आपको ये प्रोसेसिंग फीस और उसका जी एस टी में अलग से देना पड़ेगा। यानी कि जो आपको एक लाख रुपए का लोन अप्रूव हुआ है, अगर वो आप पूरा एक लाख रुपए का लोन लेते हो तो यहाँ पे पाँच हज़ार नौ सौ रुपये कट के ही वो आपको मिलेगा। राउंड फिगर ले लें छः हज़ार, तो आपको ninety four thousand rupees loan actual में मिलेगा। अब ये लोन आपको लेना चाहिए या नहीं, उसके बारे में बात करने से पहले मैं आपको एक बार पहले ये बता देता हूं कि अगर आप ये वाला लोन लेना चाहते हो तो कैसे आप अप्लाई कर सकते हो, कैसे आप ले सकते हो। तो आपको करना क्या है, सिंपल है। मैंने अपने फ़ोन में पूरा प्रोसेस कर लिया, स्क्रीनशॉट यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं।
आपको अपने फ़ोन में एयरटेल की thanks app के अंदर जाना है। ऐप नहीं है तो प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर लो, उसको लॉगिन करके अंदर आप जाओगे तो आपको एक लोन का ऑप्शन मिलेगा, उस पर आप टैप करोगे, अंदर जाओगे तो अंदर आपको अपनी जो एप्लीकेशन है वो सबमिट करनी है। सबसे पहले क्या होगा, बेसिक डिटेल्स होंगी, आपको अपना name, PAN number, email address ये सब डाल के प्रोसीड करना है। अब अगर आप एलिजिबल होंगे, आप इनके क्राइटेरिया को फुलफिल करते होगे तो आपको लिमिट दिख जाएगी कि कितनी लिमिट का आपको लोन मिलेगा। एग्जाम्पल आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे थर्टी थाउजेंड लिमिट का आप एग्जाम्पल देख रहे हो, लेकिन सबसे इसके अंदर आप जो देखोगे मेन चीज़ है वो thirty four percent interest rate, ये ज़्यादा नहीं बहुत ज़्यादा है, लेकिन आपको आपका तब पता चलेगा जब आप अप्लाई करोगे। अब आप लेना चाहते हो तो पहले मैं आगे का प्रोसेस बता देता हूँ। आगे आप स्टार्ट your application पे क्लिक करोगे, अंदर आपको दिखा देगा मेन चीज़ कि भाई आपको कितनी लिमिट अप्रूव हुई है और उसमें कितना परसेंट आपको प्रोसेसिंग फीस देनी है, उस पर जीएसटी कितना लगेगा, नेट पेएबल अमाउंट यानी कि फाइनल अमाउंट आपको कितनी मिलेगी लोन की, वो आपको दिखा देगा। आप चाहो तो लोन की लिमिट मान लेते हैं आपको एक लाख की अप्रूव हो गई है तो आप उसमें कम भी कर सकते हो या पूरी एक लाख भी ले सकते हो। और उसके बाद फिर आपको तीन चार स्टेप्स करने हैं। यहाँ पे आपको अपना पैन कार्ड नंबर डालना है, यहाँ पे आपको अपना एड्रेस, अपना जो ऑक्यूपेशन है वो सारी चीज़ें डाल देनी है। फिर आपको अपने आधार कार्ड से वेरीफाई करवाना होगा। वेरीफाई करवाने के बाद जो है आपको अपना एक जो है सेल्फी क्लिक करके अपलोड करनी होगी। उसके बाद आपको अपना बैंक अकाउंट यहाँ पे ऐड करना होगा। बैंक अकाउंट इसलिए ऐड करना होगा कि जो लोन की अमाउंट है वो आपके उसी बैंक में आएगी और ऑटोमेटिकली जो आपकी लोन की ईएमआई है वो भी आपके उसी बैंक अकाउंट से डिडक्ट होगी, यानी कि कटेगी। तो इस तरीके से आप पर्सनल लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। 24 घंटे लग जाते हैं लोन को अप्रूव होके आपको मिलने में। अब आ जाते हैं सबसे मेन चीज़ पे कि क्या भाई आपको ये एयरटेल का पर्सनल लोन लेना चाहिए या नहीं। अब देखो इसके अंदर ना दो बड़ी नेगेटिव चीज़ हैं। फर्स्ट कि यहाँ पे जो आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो बहुत हाई है। अभी मैंने आपको जैसा कि एग्जांपल दिखाया उसमें 34% इंटरेस्ट रेट लग रहा था तीस हज़ार के लिमिट पे, जो कि बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ पे एक ये नेगेटिव पॉइंट हो गया। सेकंड नेगेटिव पॉइंट यहाँ पे ये है इसकी प्रोसेसिंग फीस जो कि टू टू फाइव परसेंट है, यानी दो से पाँच परसेंट तक की है, वो भी काफ़ी ज़्यादा है। अब आप यहाँ से लोन लेना चाहते हो तो सिर्फ एक ही कंडीशन पे ले सकते हो। तब मान लेते हैं आपको पर्सनल लोन की नीड है, आप यहाँ पे लोन के लिए अप्लाई करो, देखो आपको लिमिट कितनी मिल रही है, आपको लगता है कि जितनी लिमिट आपको चाहिए या जितनी लिमिट से आपका काम हो जाएगा उतनी आपको यहाँ पे मिल रही है। रेट ऑफ इंटरेस्ट 15% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर आपका सिबिल स्कोर अच्छा है फिर भी 15% से रेट ऑफ इंटरेस्ट ज़्यादा है तो यहाँ पे अच्छा ऑप्शन नहीं है। 15% के नीचे इंटरेस्ट रेट होना चाहिए और उसके अलावा 2% से ज़्यादा प्रोसेसिंग फ़ीस नहीं होनी चाहिए, नहीं तो ये आपके लिए अच्छा ऑप्शन नहीं है। दो चीज़ें ध्यान रखना, लिमिट आपको अच्छी मिलनी होनी चाहिए, यहाँ पे सेकंड आपका जो इंटरेस्ट रेट है वो कम होना चाहिए, थर्ड प्रोसेसिंग फ़ीस जो है वो 2% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए।
तभी ये आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है यहाँ से पर्सनल लोन लेने के लिए। अदरवाइज़ लिमिट यहाँ पे कम है, रेट ऑफ इंटरेस्ट ज़्यादा है, प्रोसेसिंग फ़ीस भी ज़्यादा है, तो यहाँ पे कोई भी बेनिफिट नहीं होगा पर्सनल लोन लेने में। मैंने अभी एक वीडियो बनाया है रिसेंटली फ्लिपकार्ट पर्सनल लोन के बारे में, आप वहाँ से भी इसको कंपेयर कर सकते हो, या और भी बहुत सारी जगह होती है पर्सनल लोन लेने के लिए, इसके बारे में मैं अलग से वीडियो भी बनाने वाला हूँ, तो वो भी आप बाद में जाके देख सकते हो। तो फिलहाल airtel personal loan के लिए इतना ही, सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं, सिंपल तरीके से बताने की कोशिश की है। होपफुली आपको समझ आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेना और भी वीडियोस देखने के लिए। और आप चाहो तो मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हो, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैं मिलता हूँ आपसे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye.